सेकंड ईयर वाले जाग जाओ। आपके वोकेशनल कोर्स के परीक्षा के पैटर्न में बड़ा भारी बदलाव हो गया है और इस बदलाव के अनुसार तैयारी करने में आपको काफ़ी समय, काफ़ी साधन और काफ़ी प्रयास लगाने होंगे। यह बात देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर के B A, B Com, B S C, B H S C, B B A, B C A आदि की सभी की सेकंड ईयर की कक्षाओं के विद्यार्थियों के लिए कही जा रही है। पिछले वर्ष जब आप फर्स्ट ईयर में थे तब वोकेशनल कोर्स का पेपर कुछ अलग ढंग से आता था, इस बार अलग ढंग से आपका पेपर आएगा। इस वीडियो में हम आपको यही बात बता रहे हैं। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए और सदैव इसके साथ बने रहिए, फायदे में रहेंगे। धन्यवाद। और साथियों, इस बार से परीक्षा के पैटर्न में सभी विषयों में परिवर्तन हुआ है, लेकिन हाल फिलहाल यह वीडियो वोकेशनल कोर्स के बारे में जानकारी देने के लिए बताया गया है। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके लिए 25 वोकेशनल कोर्स सेकंड ईयर में उच्च शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश शासन द्वारा तय किए गए हैं, जिनमें व्यक्तित्व विकास, जैविक खेती, वर्मी कंपोस्टिंग ऐसे अनेक विषय आते हैं। इनमें से कोई एक विषय आपने भी चुना होगा और अब आगामी दिनों में आपकी परीक्षाएं प्रारंभ होंगी। संभावना है कि डीएवीवी की परीक्षा 15 जून या इसके आसपास कभी भी सेकंड ईयर के विद्यार्थियों के लिए प्रारंभ हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में अब आपके पास बहुत अधिक समय शेष नहीं बचा है परीक्षा की तैयारी के लिहाज से। तो आप पैटर्न जान लीजिए और पैटर्न के अनुसार अपने वोकेशनल कोर्स को तैयार कीजिए। साथियों, सेकंड ईयर का जो आपका पैटर्न रहेगा लिखित परीक्षा का, यानी 70 अंक के लिए देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर के द्वारा जो लिखित परीक्षा का प्रश्न पत्र लिया जाएगा उसके पैटर्न की हम बात कर रहे हैं। उसमें इस बार तीन भाग होंगे, पार्ट ए, पार्ट बी और part C. Part A objective questions से संबंधित होगा, जिसमें आपसे चार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। प्रत्येक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए दो अंक होंगे। इस तरह से पार्ट ए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आठ अंकों का होगा। Part B short answer questions होंगे, इसमें चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। प्रत्येक प्रश्न के लिए आठ अंक रहेंगे। इस तरह से आठ चौक बत्तीस अंक का पार्ट बी होगा। ये जो लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे इसमें अथवा में भी हर प्रश्न के साथ एक प्रश्न दिया रहेगा, तो दो में से कोई एक प्रश्न चुनकर आपको करना है, लेकिन वो अथवा में रहेगा। तो आठ अंक आपको मिल जाएंगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए और बत्तीस अंक आपको मिल जाएंगे लघु उत्तरीय प्रश्नों के लिए।
इस तरह से हो गए चालीस अंक। अब बचे हैं तीस अंक। अब तीस अंकों के लिए आपको दो दीर्घ उत्तरी प्रश्न लिखने होंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए होंगे पंद्रह अंक। कितने प्रश्न पूछे जाएँगे उसमें से आपको दो लिखने होंगे। तो कुल चार प्रश्न आपसे पूछे जाएँगे रनिंग में, एक, दो, तीन, चार, दीर्घ उत्तरी। उन चार दीर्घ उत्तरी प्रश्नों में से कोई से भी दो आप लिख सकते हैं, या तो पहला दूसरा लिख दीजिए, दूसरा तीसरा लिख दीजिए, तीसरा चौथा लिख दीजिए, पहला तीसरा लिख दीजिए, पहला चौथा लिख दीजिए, जो भी आपको आते हैं। यानी यहाँ दीर्घ उत्तरी प्रश्नों में अथवा वाला सिस्टम नहीं रहेगा, अतः आपके पास चॉइस बहुत ज़्यादा होगी। तो आप समझ गए होंगे कि पार्ट ए ऑब्जेक्टिव चार क्वेश्चन आठ नंबर, पार्ट बी लघुत्तरी प्रश्न चार क्वेश्चन बत्तीस नंबर, पार्ट सी दीर्घ उत्तरी प्रश्न चार आएँगे, दो करना रहेगा, तीस नंबर। ये इस बार का नया सिस्टम आपका रहेगा, चाहे जो भी आपका वोकेशनल कोर्स हो। पिछले साल का आपको ध्यान है, आपने फर्स्ट ईयर में डीएवीवी में किस तरह की परीक्षा दी थी? फर्स्ट ईयर में आपने अति लघुत्तरी प्रश्न पार्ट ए में हल किए थे, यानी पिछले साल आपसे ऑब्जेक्टिव नहीं पूछे गए थे। पार्ट बी में आपने पिछले साल भी लघुत्तरी प्रश्न हल किए थे और इस साल भी आप कर रहे हैं। पार्ट सी में पिछले साल भी आपने दीर्घ उत्तरी प्रश्न हल किए थे और इस बार भी, लेकिन एक थोड़ा सा अंतर है। पिछले साल जो लघुत्तरी प्रश्न आपसे पूछे गए थे उसमें शब्द सीमा दे दी गई थी कि 200 शब्दों में लिखिए। दीर्घ उत्तरी प्रश्न जो पूछे गए थे उसमें भी शब्द सीमा दे दी गई थी कि 500 शब्दों में आप उत्तर लिखिए। लेकिन इस बार लघुत्तरी प्रश्नों के साथ और दीर्घ उत्तरी प्रश्नों के साथ शब्दों की कोई सीमा नहीं रहेगी, यानी आप अपने समय और सुविधा के अनुसार लघु उत्तरी और दीर्घ उत्तरी प्रश्नों के लिए मैटर लिख सकेंगे। तो ये चेंज हो गया। अब इस चेंज के हिसाब से आपको क्या तैयारी विशेष करनी है? तो देखिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो फर्स्ट ईयर के वोकेशनल कोर्स के पेपर में आ रहे हैं ना, वो काफ़ी कठिन और काफ़ी डीप नॉलेज की अपेक्षा करने वाले प्रश्न आ रहे हैं। यदि मान लीजिए आपने चारों प्रश्नों के उत्तर दे दिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के, तो आठ अंक मिल जाएँगे। लेकिन अगर मान लीजिए कि प्रश्न बहुत डीप में आ गए और चार में से एक भी प्रश्न सही नहीं हो पाया पाई दिए दुर्भाग्यवश, तो आपके आठ अंक ऐसे कैसे ही चले जाएँगे। इसलिए महत्वपूर्ण आवश्यकता यह है कि आप पूरे सिलेबस को ध्यान में रखते हुए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस तैयार करना शुरू कर दीजिए। जैसे उदाहरण के तौर पर यदि आपका वोकेशनल कोर्स जैविक खेती है तो जैविक खेती का सिलेबस लीजिए, पहले यूनिट का पहला चैप्टर देखिए और पहले चैप्टर पर जो भी 10, 20, 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकते हो उनके नोट्स आप तैयार कीजिए। इस तरह से हर यूनिट के हर चैप्टर के लिए आप अपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस वन लाइनर के तौर पर आप बनाइए। इससे क्या हो जाएगा आपको फायदा कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस तो तैयार हो ही जाएँगे, चारों क्वेश्चंस के आंसर्स आप लगा देंगे परीक्षा में। इसके साथ साथ आपको आपके वोकेशनल कोर्स का डीप नॉलेज हो जाएगा, क्योंकि आप एक एक बात को बारीकी से पढ़ेंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के हिसाब से उस पर विचार करेंगे, उसके नोट्स बनाएँगे, तो एक तरह से पूरा सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसी नॉलेज के आधार पर आप लघु उत्तरी और दीर्घ उत्तरी प्रश्नों के उत्तर भी आप दे सकेंगे। जैसे उदाहरण के तौर पर यदि मान लीजिए व्यक्तित्व विकास आपका वोकेशनल कोर्स है और उसमें एक चैप्टर है सामाजिक बुद्धि, तो अब सामाजिक बुद्धि के जब आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाएँगे कि सामाजिक बुद्धि का क्या आशय है, वन लाइन में लिखा आपने, सामाजिक बुद्धि की कुछ परिभाषा की ये परिभाषा किनने दी है, ये परिभाषा किनने दी है, सामाजिक बुद्धि की शुरुआत किनके द्वारा की गई, सामाजिक बुद्धि की शुरुआत किस देश में हुई, सामाजिक बुद्धि की क्या विशेषताएँ हैं, सामाजिक बुद्धि का व्यक्तित्व विकास से क्या संबंध है, सामाजिक बुद्धि को कैसे बढ़ाया जा सकता है आदि। जब आप वन लाइनर के तौर पर इस तरह के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार करेंगे तो जब आपसे लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सामाजिक बुद्धि का क्या आशय है, इसे परिभाषित कीजिए और इसकी विशेषताएँ बताइए, तो जो आपने पॉइंट्स तैयार किए हैं ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए, उसके आधार पर आप बहुत आसानी से उस दीर्घ उत्तरी क्वेश्चन का भी उत्तर बहुत तथ्यात्मक, बहुत सारगर्भित और अच्छे अंक दिलाने वाला आप लिख सकेंगे। तो आप समझ पाए होंगे कि आप अपने वोकेशनल कोर्स के लिए मैटर आप डिटेल में पढ़ना शुरू करिए और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनाइए। क्या आप चाहते हैं कि करियर एडवाइस चैनल पर आपके लिए कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के वीडियोस बनाए जाएँ वोकेशनल कोर्स पर आधारित, ताकि आपको एक दिशा मिल सके कि किस तरह से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का निर्माण करना चाहिए और फिर बाद में आप स्वयं आत्मनिर्भर हो सकें और आप अपने क्वेश्चंस बना सकें, क्वेश्चन बैंक तैयार कर सकें। यदि ऐसा आप चाहते हैं तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप लिखिए कि हमें इस तरह की आवश्यकता है, अपने कॉलेज का नाम भी आप बताइए। और यदि आप थोड़ा कष्ट करके यह भी बता सकेंगे कि क्या फर्स्ट ईयर में आपने इस चैनल के वीडियोस की सहायता ली थी और उससे आपकी परीक्षा की तैयारी में आपको उत्तीर्ण होने में, अच्छे अंक लाने में क्या सहायता मिली, उसका भी आप उल्लेख कर दीजिए। करियर एडवाइस चैनल प्लेटफॉर्म सदैव ही मुझे अवसर देता है कि मैं रोज़ आपसे बात करूँ, आप तक कोई ना कोई सूचना लेकर आऊँ। इसके लिए प्लेटफॉर्म का और साथ ही साथ इस प्लेटफॉर्म की संचालिका प्रीति गुलवानिया जिज्जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएँ। नमस्कार।